हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल anyexam में। गाइस, आज की इस वीडियो में हम GENERAL AWARENESS के 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे, जो कि आपके SSC GD, HSSC GRAM SACHIV, PATWARI और CANAL PATWARI के लिए जो आपका एग्जाम होने वाला है उसके लिए इंपॉर्टेंट है और ये किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस सीरीज़ को हम कंटिन्यू रखेंगे जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता। तो इस सीरीज़ को एंड तक जरूर देखिएगा, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हमारे चैनल को anyexam इसी तरह की और वीडियोज़ के लिए। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं और देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो GENERAL AWARENESS का फर्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following causes rainfall during winters in the northern west part of India. Northern west part जो पार्ट है जो इंडिया का, विंटर में रेनफॉल का कारण क्या होता है? तो रेनफॉल का कारण जो होता है वो होता है guys western disturbance. Western disturbance के कारण जो होता है हमारे पास जो नॉर्दर्न इंडिया है वहाँ पर क्या होती है, रेनफॉल होती है, बारिश होती है। किसके कारण? विंटर्स में यानी कि सर्दियों में क्या होती है, बारिश होती है। नॉर्दर्न वेस्टर्न जो नॉर्थ वेस्ट में है वहाँ पर वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण वहाँ पर बारिश होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Next question is which among the following is called land of midnight sun. इनमें से कौन सा देश को लैंड ऑफ मिडनाइट सन कहा जाता है? तो गाइज वो कहा जाता है नॉर्वे को। नॉर्वे को लैंड ऑफ मिडनाइट सन कहा जाता है। ठीक है ना, नॉर्वे को हम क्या कहते हैं, land of midnight sun. Next question पे आते हैं। Next question is the mountain range which divides the north and the south India. North India को और साउथ इंडिया को कौन सी माउंटेन रेंज जो है वो अलग करती है? तो नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया को कौन सी माउंटेन रेंज अलग करती है गाइज? वो करती है विंध्यास रेंज, यानी कि ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। जो विंध्यास रेंज है वो northern part, northern north India को और साउथ इंडिया को क्या करती है, अलग करती है। कौन सी range? Vindhyas range. Next question पे आते हैं। Next question is which state in India has the largest cover area of forest. इनमें से कौन सी स्टेट जो है जहाँ पर सबसे ज़्यादा एरिया किसका है, फॉरेस्ट का है, यानी जहाँ सबसे ज़्यादा जहाँ पर पेड़ पौधे, पेड़ पौधे कह रहे हैं कि वहाँ पर जंगल सबसे ज़्यादा है, फॉरेस्ट है। तो गाइस सबको तो बहुत ईजी क्वेश्चन है। वो जो स्टेट है वो उसका नाम क्या है, वो है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट है। लगभग जो एरिया है इसका 77,522 स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया है वो फॉरेस्ट का है। तो सबसे ज़्यादा जो पेड़ पाए जाते हैं वो कहाँ पर है, फॉरेस्ट जंगल कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में। इसके बाद जो है वो है अरुणाचल प्रदेश में। सबसे पहले नंबर पे है मध्य प्रदेश, दूसरे नंबर पे है अरुणाचल प्रदेश। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे आते हैं। Question number fifth is longest day in the northern hemisphere. Northern hemisphere में सबसे लंबा दिन कौन सा माना जाता है या कौन सा होता है? तो लॉन्गेस्ट डे जो, डे जो होता है नॉर्दर्न यानी कि नॉर्थ इंडिया में, नॉर्थ की तरफ जो पार्ट है हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में, उसमें जो सबसे लंबा दिन होता है वो गाइज होता है option C twenty first of June. Twenty first यानी कि 21 जून का जो डे होता है वो सबसे लंबा दिन होता है कहाँ पर, नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Next question is which who coined the term ecology. Ecology word का यूज सबसे पहले किसने किया था? तो गाइज इकोलॉजी जो वर्ड था उसका जो इसका यूज़ किया था सबसे पहले वो किया किसने किया था? अर्नेस्ट हेकेल, यानी कि ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। और इकोलॉजी जो टर्म है is coined by Ernst Haeckel ने इसका यूज़ किया था, वर्ड का इसका यूज़ किया था कि कोई किस वर्ड का? इकोलॉजी का। E for ecology, E for Ernst Haeckel, ठीक है ना। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following Indian chilli is considered one of the hottest in the world. इनमें से कौन सी चिली है यानी कि मिर्च जो है वो इंडियन है और वर्ल्ड की सबसे तीखी मिर्ची का दर्जा उसे प्राप्त है। Which of the following Indian chilli is considered, उसे इंडिया वर्ल्ड की सबसे तीखी मिर्ची इनमें से कौन सी है उसका नाम हमें बताना है। तो गाइज वो है भूत जोलोकिया, ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। भूत जोलोकिया जो है वो इंडिया की है, इंडिया की मिर्च है और वर्ल्ड की सबसे हॉटेस्ट मिर्ची है यानी कि सबसे तेज मिर्च है। तो भूत जोकोलिया जो है वो also known as the ghost pepper, इसको गूस्ट पेपर के नाम से भी जाना जाता है, गूस्ट चिली के नाम से भी इसको जाना जाता है। कौन सी चिली? भूत जोलोकिया, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Next question is flash floods are associated with. जो फ्लैश फ्लड्स होते हैं <coughs> वो किससे जुड़े होते हैं? Flash floods are associated with किस टर्म से इसको जुड़े होते हैं? तो गाइज वो होते हैं थंडरस्टॉर्म, ऑप्शन ए से करेक्ट हो जाएगा। Flash floods are associated with thunderstorms, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Next question is the longest river in Asia is. Asia की सबसे लंबी नदी कौन सी है? एशिया की गाइज जो एशिया है उसकी सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो लॉन्गेस्ट रिवर जो है वो है यांगजे, यांगजे, यांगजी, यांगजी नदी जो है वो एशिया की सबसे लंबी नदी है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। The Yangtze river is the third longest world wide, और पूरे वर्ल्ड में ये सबसे तीसरी सबसे लंबी नदी है। और एशिया में सबसे पहली लंबी नदी कौन सी है? पहले नंबर पे कौन सी है? यांगजी, और वर्ल्ड में तीसरे नंबर पे है यांगजी नदी, ठीक है ना। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं। The busiest ocean trade route of the world is in. तो बिजिएस्ट ओशियन ट्रेड रूट जो है वर्ल्ड का वो सबसे कौन सा है? सबसे बिजिएस्ट ओशियन ट्रेड रूट कौन सा है पूरे वर्ल्ड में? तो गाइज वो है अटलांटिक ओशियन, ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। जो अटलांटिक ओशियन है वो बिजिएस्ट ओशियन रूट है किसका? पूरे वर्ल्ड का, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। तो गाइज ये थे आपके पास जीके के, जीके जीए के मोस्ट टेन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो इसी तरह की सीरीज हम कंटिन्यू करेंगे जब तक आपका एग्जाम नहीं होता। तो इस सीरीज़ के साथ हमारे साथ बने रहिएगा। और अगर आपको ये वीडियो ज़रा भी पसंद आए तो और आप चाहते हैं कि इस तरह की वीडियो आपके लिए कंटिन्यू रहे तो प्लीज़ मैथ की वीडियो भी हम कंटिन्यू करेंगे और जीके की, जीए की, सबकी रीजनिंग की वीडियो भी हम कंटिन्यू करेंगे। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आपको ये वीडियो ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को anyexam इसी तरह की और वीडियोज़ के लिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.